सावन का पवित्र महीना अपने आप में व्रत त्योहारों से भरा हुआ है। इस वीडियो में हरियाली तीज के बारे में जानेंगे। पूजा का शुभ मुहूर्त, राहु काल समय, कैसे आप व्रत उपवास का नियम ले, कौन से कार्य ऐसे करें जिससे कि मनचाहा प्रेम कुंवारी लड़कियों को मिले, सुहागिन महिलाओं को पुत्र और पति का सुंदर प्रेम मिले और परिवार में सुख समृद्धि का वरदान मिले। आप जानते होंगे इस महीने बहुत सुंदर त्यौहार आते हैं जिसमें से हरियाली तीज बहुत विशेष महत्वता के स्वरूप में जानी जाती है। इस दिन माता पार्वती और महादेव की संयुक्त रूप से पूजा करना, खास तौर पर बालू अर्थात मिट्टी के शिवलिंग बनाकर उनका पूजन करना शास्त्र प्रमाण कहता है परम सुख प्रदान करता है। अगर आपके क्षेत्र में पूरे दिन भर में व्रत उपवास किया जाता है तो उस अनुसार करें, नहीं तो हमारे क्षेत्र में आधे दिन का ही व्रत किया जाता है। विधि विधान से पूजन कर कर माँ पार्वती और महादेव का उन्हें घेवर का भोग लगाकर सुहाग सामग्री समर्पित कर कर सास की थाली निकाल कर जिसमें सुहाग की सामग्री और संपूर्ण चीज़ें, अगर सुहागिन है सास तो उन्हें यह चीज़ें समर्पित कर कर अर्थात उन्हें बायने के रूप में देकर अपने उपवास को खोल लिया जाता है। यह दिन झूला झूलने का, सुंदर नए वस्त्र पहनने का, उपहार देने का और सुंदर माँ देव की पूजन का दिन स्वरूप में जाना जाता है। 2024 में 7 अगस्त दिन बुधवार के दिन हरियाली तीज का शुभ संयोग हो रहा है। सावन माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि आरंभ होगी 6 अगस्त दिन मंगलवार की शाम सात बजकर तिरपन मिनट के आसपास और तृतीया तिथि समापन होगी 7 अगस्त बुधवार रात दस बजकर छः मिनट। ऐसे में उदया तिथि और सुंदर बुधवार के दिन यह मनाई जाएगी। इस दिन आप सबसे पहले हरे रंग की लहरिया की साड़ी या सूट पहने, बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। अपने हाथ में मेहंदी और मस्तक पर बिंदी, सिंदूर अर्थात सोलह श्रृंगार की सामग्री आप पहने। कुंवारी लड़की भी इस दिन अगर व्रत करती है तो अत्यधिक शुभ माना जाता है अपने अच्छे और घर वर के लिए। तो आप सभी को आवश्यक रूप से कुंवारी महिला, सुहागन जो महिला सभी को, लड़कियां इत्यादि को अपने हाथ में चूड़ी और जो है मेहंदी लगानी चाहिए। कुंवारी लड़की भी एक एक हरे रंग की चूड़ी पहने, मेहंदी वगैरह लगाए, हरे रंग के कपड़े पहने, बुध ग्रह से संबंध रखता है, बहुत अच्छा इसका परिणाम मिलेगा। उसके बाद संभव हो तो मिट्टी के माँ पार्वती और महादेव का आप छोटा सा स्वरूप बनाकर विधि विधान से पूजन करें। उन्हें इन दिनों जो मौसमी फल मिठाई आ रही है उनका भोग लगाएं। जैसे हमारे क्षेत्र में जो है घेवर इत्यादि मिलता है तो उसका भोग लगाया जाता है। माता पार्वती को अगर अपनी मनोकामना कहते हुए इस दिन सुहागिन महिला और कुंवारी लड़कियां हरे रंग की चूड़ी, मेहंदी और संपूर्ण सोलह श्रृंगार की सामग्री माता पार्वती को अपनी मनोकामना कहकर समर्पित करती हैं तो ऐसी मान्यता है मांगलिक दोष दूर होता है, वैवाहिक अड़चन दूर होती है, सौभाग्य में वृद्धि होती है। सुहागिन महिला भी यह कार्य करती है तो पति बच्चों की लंबी आयु होती है। साथ ही इस दिन सुहाग की सभी हरे रंग की सामग्री किसी सुहागिन महिला या ब्राह्मण जो जो है ब्राह्मण की धर्म पत्नी होती है, उन्हें दान में देना भी अखंड सौभाग्य के रूप में जाना जाता है। माता पार्वती और महादेव का गठबंधन करना भी बहुत श्रेष्ठ परिणाम देने वाला होता है। इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त जरूर से जान लीजिए। जो हरियाली तीज है, इस दिन सुबह पूजा का मुहूर्त हो रहा है ब्रह्म मुहूर्त में पाँच बजकर छियालीस मिनट से नौ बजकर छः मिनट के आसपास यह सुबह का शुभ मुहूर्त है। इसके बाद सुबह ही दस बजकर छियालीस मिनट से बारह बजकर सत्ताईस मिनट के आसपास भी पूजा का शुभ मुहूर्त हो रहा है। शाम के समय में भी आप पूजन इत्यादि कर सकते हैं। बहुत श्रेष्ठ समय के स्वरूप में इसे जाना जाएगा। शाम को पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से सात बजकर दस मिनट के आसपास भी आपको पूजा का श्रेष्ठ समय प्राप्त हो रहा है। प्रदोष काल में पूजा महादेव और माँ पार्वती की अति उत्तम मानी जाती है। तो प्रदोष काल का समय छः बजकर सोलह मिनट से सात बजकर छियालीस मिनट के आसपास हो रहा है, सात अगस्त बुधवार के दिन। नोट डाउन करते हुए चलिएगा। अब आप सभी को यह भी जानना जरूरी है कि राहु काल जो कि अशुभ समय माना जाता है, इस समय कोई दान पुण्य पूजा पाठ या कोई शुभ काम करना अच्छा नहीं माना जाता। तो सात अगस्त 2024 में राहु काल का समय दोपहर में बारह बजे के आसपास से शुरू होता हुआ एक बजकर तीस मिनट के आसपास आपको प्राप्त हो जाए है। तो इस समय जो है कोई भी श्रेष्ठ और अपने आप में सुहाग से संबंधित कार्य करने से स्वयं को रोकिएगा। ठीक है, यह बात हो गई। तो इस चीज़ को आप नोट डाउन करते हुए चलिएगा। जैसे कि मैंने शुरू में ही बताया आप सभी को, आप व्रत कब खोलें। आप व्रत जो है जैसे कि कई क्षेत्रों में दोपहर में ही जब पूजा पाठ हो जाती है तो व्रत खोल लिया जाता है, परंतु कई क्षेत्रों में जो है दूसरे दिन इस व्रत को खोला जाता है। अपने क्षेत्र के अनुसार आप कार्य कीजिएगा। बुधवार को व्रत करेंगे तो गुरुवार को आठ अगस्त को आपको व्रत खोलना चाहिए। सुबह छः बजकर चार मिनट से सात बजकर पंद्रह मिनट के आसपास हरियाली तीज के व्रत को खोल सकते हैं। सभी के अपने अपने क्षेत्र में अलग अलग नियम होते हैं। तो इस तरह से आप अपने व्रत, उपवास, पूजा इत्यादि को करें, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। रोग, कर्ज, संकट, पीड़ा से मुक्ति मिलेगी। हरियाली तीज के दिन आप सभी आवश्यक रूप से कोई ना कोई जैसे बेलपत्र का पौधा, शमी का पौधा, शुभ वृक्ष रोपित करें। इससे भी पुत्र प्राप्ति का वरदान मिलता है। कुंडली में वैवाहिक अड़चन को दूर करने का यह कार्य करता है और सौभाग्य में भी इससे वृद्धि होती है। तो यह शुभ काम आपको परम सुख देंगे, रोग कष्ट संकट पीड़ा से भी मुक्ति देंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माँ गौरी।